एक अक्टूबर 2023 से सभी राज्यों में किसी भी उम्र के व्यक्ति का जन्म प्रमाण पत्र बनाना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है। इसलिए कुछ राज्यों ने अपना एक अक्टूबर 2023 के बाद ऑनलाइन ही यह सुविधा उपलब्ध कर दी है कि आप Birth certificate को बना सकते हो। तो कुछ राज्य करने वाले हैं तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑल इन वन पोर्टल के बारे में, जिस पोर्टल से आप सभी राज्य का Birth certificate को ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं और स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि किस तरीके से आप अपना Birth certificate को बना सकते हो। इसके लिए आपको किसी भी ब्राउज़र में आ जाना है और यहाँ पर सिंपली सर्च करना है service plus. Service plus search करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, एक ऑप्शन दिख रहा होगा service plus meta data application, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड बनाने की ज़रूरत है। अगर आप पहले इस पर रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं सिंपली लॉगिन करेंगे, बट हम एक नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो रजिस्टर वाले बटन पर क्लिक करेंगे। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद अब आपको अपना फुल नाम देना है, ईमेल आईडी देना है, मोबाइल नंबर देना है, एक नया पासवर्ड को बना लेना है एंड यहाँ पे आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कैप्चर कोड को फिल कर लेना है, फिर सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल और ईमेल पर दोनों पर ओटीपी गया है। पहले ईमेल ओटीपी को यहाँ पर एंटर करेंगे, उसके बाद मोबाइल ओटीपी को यहाँ पर एंटर करेंगे, उसके बाद वैलिडेट वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन जो है तो सक्सेसफुल हो जाएगा। अब आपको क्या करना है कि फिर से डैशबोर्ड पे आना है। यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा लॉगिन, तो लॉगिन पे क्लिक करेंगे। आपका ईमेल आईडी लॉगिन आईडी है, पूरा email ID at the rate Gmail dot com के तक डालेंगे एंड उसके बाद पासवर्ड यहाँ पर डालेंगे जो आपने बनाया है एंड कैप्चर कोड को यहाँ पे फिल करेंगे, फिर लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। लॉगिन करने के बाद अब आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड खुल के आएगा। यहाँ पर आपका नाम शो कर दिया जा रहा है और यहाँ पर आपका बताया जा रहा है अप्लाई फॉर सर्विस, मैनेज सर्विस। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि अप्लाई फॉर सर्विस वाले बटन पर क्लिक कर देना है एंड व्यू ऑल सर्विस पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको ऑल पे सिलेक्टेड रहने देना है। उसके बाद यहाँ पर लिखना है सर्च में बर्थ, तो यहाँ पे हमारे सामने आ चुका है बर्थ रजिस्ट्रेशन वाला, इस पे हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद हमारे सामने फिर से कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने के लिए मिल रहा है। अब यहाँ पे पहले आपको अपने बच्चे का नाम डालना है, फिर डेट ऑफ बर्थ डालना है। अगर आप अपना बना रहे हो तो अपना नाम डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जेंडर सिलेक्ट करना, फिर पिता का नाम डालना है, फिर माता का नाम डालना है, फिर यहाँ पर क्षेत्र डालना है। फिर यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपका जन्म जो है तो वो अस्पताल में हुआ था या फिर किसी और जगह पर, तो यहाँ पे उसको सिलेक्ट कर लेंगे, घर में हुआ था या अस्पताल में हुआ था। उसके बाद यहाँ पर जन्म का स्थान डाल देंगे, उसके बाद मार्ग डाल देंगे, फिर मार्ग वन में डाल देंगे, फिर देश में इंडिया सिलेक्ट करेंगे, राज्य में जो आपका राज्य है उसको सिलेक्ट करेंगे, जिला सिलेक्ट करेंगे एंड पिन कोड को डालेंगे। उसके बाद फुल एड्रेस यहाँ पर डालेंगे, उसके बाद यहाँ पर वार्ड नंबर, फिर कंट्री, फिर स्टेट, फिर डिस्ट्रिक्ट एंड पिन कोड। उसके बाद यहाँ पर आवेदक का नाम डालेंगे, आवेदक के पिता का नाम डालेंगे, उसका रिलेशन क्या है वो डालेंगे, फिर एड्रेस डालेंगे, फिर स्टेट डालेंगे, फिर वार्ड नंबर डालेंगे एंड कंट्री डालेंगे, स्टेट डालेंगे, डिस्ट्रिक्ट डालेंगे, फिर पिन कोड को यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा है कि जन्म प्रमाण पत्र बनाने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। सबसे पहला जन्म प्रमाण पत्र वाला एक फॉर्म होना चाहिए आपके पास। उसके बाद यहाँ पर आपका मतदाता जो पहचान पत्र होता है वो होना चाहिए। उसके बाद राशन कार्ड होना चाहिए एंड और भी जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट है आपके पास वो होना चाहिए और आपका जन्म प्रमाण पत्र बन जाएगा। इसी तरीके से आप किसी भी राज्य का जन्म प्रमाण पत्र बना सकते हो। मैंने जो यहाँ पे बताया है वो है मध्य प्रदेश का। तो इसी तरीके से आप भी वहाँ पर लिखोगे, जब सर्च बार में सर्च करने जाओगे तो वहाँ पर ही आ जाएगा, स्टेट का नाम आ गया। अगर आपके स्टेट का नाम आ रहा है तो आप बड़ी आसानी से Birth certificate को ऑनलाइन अप्लाई करोगे। अप्लाई करने के 10 दिन के बाद यहाँ पे आपका Birth certificate बन जाएगा, बता दिया है। फिर यहाँ पर आपको कैप्चर कोड एंटर करना है, सबमिट पर क्लिक करना है और 10 से 15 दिन में आपका Birth certificate आपके मोबाइल पर आ जाएगा और ईमेल पर भी। और कॉपी एंड डिजिटल कॉपी को प्रिंट कर सकते हो एंड फिजिकल के रूप में बना के उस पर लेमिनेशन वगैरह चढ़ा के कहीं भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो। एड्रेस प्रूफ, आइडेंटिटी प्रूफ, किसी भी प्रूफ के तौर पर, क्योंकि Birth certificate को 1 अक्टूबर 2023 से सभी प्रूफ के रूप में यहाँ पर अवेलेबल कर दिया गया है। आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।